हाँ बेटा, तो जीओसी का डाउट पूछा जा रहा है एसिड अमाइड्स में नोट वन और टू। चलो भैया समझ लेते हैं। हाँ, अब नोट वन, अ, जो है वो है अदर सफिक्स। अदर सफिक्स है कार्बोक्सामाइड। पहले सिर्फ हे-, हेडिंग बता दे रहा हूँ, फिर इसको वाइट बोर्ड में समझाऊँगा मैं। तो अदर प्रीफिक्स जो एसिड अमाइड का है वो कहला रहा है कार्बोक्सामाइड, ये नोट वन है।
Yes.
और नोट टू है, अ, नोट टू है प्रीफिक्स, और जो प्रीफिक्स है इसका वो प्रीफिक्स कहला रहा है कार्ब अमोइल।
Yes sir.
तो पहले, अ, ये इंग्लिश याद रख लो कि जो दूसरा सफिक्स है वो कहलाता है, जो दूसरा सफिक्स है उसका वो क्या कहलाता है, नाम बोलो, क्या कहलाता है? अरे बाकी लोगों बोलो, किसी को तो याद होगा।
कार्बोक्सामाइड।
कार्बोक्सामाइड। और इसका जो प्रीफिक्स है वो कहलाता है कार्ब अमोइल। आइए अब ये बात को आपको समझा दूँ। चलो, जीओसी का डाउट पूछा गया, अच्छी बात है, कम से कम ये साबित करता है कि आप कुछ थोड़ा बहुत नोट्स देख रहे हो। तो चलो एक बच्चे नहीं देखा तो बाकी लोग उस चीज़ का फ़ायदा उठाओ। आइए पहले इसका डिस्कशन कर लूँ मैं। अब बेटा एक फंक्शनल ग्रुप होता है एसिड अमाइड। सबसे पहले बात सर वो दिखता कैसा है? बेटा दिखता है कार्बन की चेन, और कार्बन की चेन में कार्बोक्सिलिक एसिड होता है सी डबल बॉन्ड और साथ में ओ एच। वो ओ एच की जगह अगर एन एच टू लगा दो तो ये कहलाता है एसिड का amide. In general it is known as carboxylic acid amide. अच्छा, इन जनरल वैसे सच्चाई बोलूँ तो, अ, शॉर्ट में हम इसे एसिड अमाइड ही कहते हैं।
Carboxylic acid amide. Yes.
तो ये हमारा फंक्शनल ग्रुप हुआ। अब, अ, सर नियम क्या है, अ, सिलेक्शन ऑफ मेन चेन का? सिलेक्शन ऑफ मेन चेन में वो कार्बन आना ही चाहिए जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो। अब एक्चुअली बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड और उसके डेरिवेटिव एक ऐसे फंक्शनल ग्रुप हैं जिनमें खुद में कार्बन मौजूद रहता है।
Yes sir.
ये हमें दिख ही रहा है, ये कार्बन, ये नॉर्मल कार्बन नहीं है, नॉर्मल ये S P three hybridised carbon नहीं है, अल्काइल ग्रुप का कार्बन नहीं है, लेकिन कार्बन तो है। और ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिसमें खुद में कार्बन रहता है, ऑब्वियस सी बात है, नियम कहता है फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है उस कार्बन को मेन चेन में लो। अब भले ये कार्बन फंक्शनल ग्रुप का कार्बन है लेकिन है तो कार्बन, तो नियम के हिसाब से तो हमें इसे मेन चेन में लेना पड़ेगा। तो अगर इसको मेन चेन में लेते हैं तो मेन चेन यहीं से शुरू होगी। मान लो जितने भी कार्बन की चेन हुई आर उसे डिसाइड कर लेगा, ऐसे मेन चेन डिसाइड हो जाएगी। अच्छा, अ, फिलहाल क्योंकि हम जनरलाइज काम कर रहे हैं तो ब्रांच कोई नहीं है और मेन चेन को हम साइक्लिक नहीं मान रहे हैं, तो कॉलम वन कॉलम टू एब्सेंट है। कॉलम थ्री क्या हो जाएगा? अल्क। अल्क कौन डिसाइड करेगा? आर और सी की संख्या, लेंथ। हेलो, हम जनरली मान रहे हैं कि ये मेन चेन सैचुरेटेड है, इसलिए प्राइमरी सफिक्स हो जाएगा एन। अब बात आती है
N.
सेकेंडरी सफिक्स की, यानी कि कॉलम फाइव की। तो हमें सफिक्स याद होने चाहिए क्योंकि ये तो नाम ही है, नाम तो याद ही होने पड़ेंगे। लेकिन हमें फिलहाल किसका सफिक्स बताना है सर? ये डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन और एन एच टू, इसका सफिक्स क्या होगा? क्योंकि इसका कार्बन तो मेन चेन में आपने काउंट कर लिया, इसका सफिक्स होता है बच्चों अमाइड। ऑब्वियसली बात है, नंबरिंग करोगे तो मिनिमम नंबर फंक्शनल ग्रुप को देना है, फंक्शनल ग्रुप से ही मेन चेन शुरू हो दी तो फर्स्ट कार्बन हो जाएगा। तो इसको बोलोगे अल्केन वन पे लगा है और लगा क्या है, double O N H two का सफिक्स होता है अमाइड। नियम कहता है वॉवल के पहले आने वाले वॉवल को काट दो, तो वॉवल ए के पहले वॉवल ई, उसको हमने काट दिया, तो ये इसका आईयूपीएसी नाम हो गया। यहां तक किसी को कोई तकलीफ?
No sir.
ठीक है। तो सर ये तो हो गया अमाइड की नेमिंग करने का तरीका, आपने कुछ एग्जांपल्स देखे भी होंगे। लेकिन एक्चुअली बेटा अगर कभी भी मेन चेन, मतलब मेन चेन अगर साइक्लिक है और साइक्लिक चेन से डायरेक्टली कार्बन जुड़ा है, आइए आपको केस दिखाऊं। कभी भी आपको ऐसा केस आता है कि कोई साइक्लिक मेन चेन है, मान लो मैंने पांच कार्बन की साइक्लिक चेन बना दी और इस मेन चेन से डायरेक्टली फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है। फंक्शनल ग्रुप अमाइड क्या होता है? C double O N H two. अब नाम कैसे करेंगे? दिक्कत क्या है सर? दिक्कत यह है बेटा कि नियम कहता है उस कार्बन को मेन चेन में लेना ही है जिससे जुड़ा है फंक्शनल ग्रुप। तो ये अगर आप कार्बन मानते हो तो बेटा दूसरा नियम कहता है कि स्ट्रेट चेन और साइक्लिक को साथ में आ, आप मेन चेन में सेलेक्ट नहीं कर सकते, या तो स्ट्रेट चेन को सेलेक्ट करो या साइक्लिक को करो। तो आदमी ने क्या किया, हालांकि सच्चाई है कि 2004 के कन्वेंशन के पहले यही सही माना जाता था। क्या माना जाता था कि भाई नियम कहता है मेन चेन में वो कार्बन आना ही चाहिए जिसमें फंक्शनल ग्रुप हो। तो एक्चुअली अगर आप 2004 के पहले का नियम लगा लोगे तो आप कहोगे मेन चेन ये है, क्योंकि सर मेन चेन में वो कार्बन आना ही चाहिए जिसमें फंक्शनल ग्रुप जुड़ा। मेन चेन फिर ये हो गई और एक ही कार्बन की हुई, तो ये हो गई उसकी ब्रांच। अगर ये ब्रांच हो गई तो इसका कॉलम वन में नाम दिया जाएगा, ये पहला कार्बन ही हो गया तो नाम बोल दिया जाएगा वन पे लगा है क्या, साइक्लो, लेकिन ये ब्रांच है तो साइक्लो पेंट और ब्रांच है इसलिए आइल, जैसे अल्काइल बोलते हैं ना, लेकिन पांच कार्बन पेंटाइल थोड़ी है तो साइक्लोपेंटाइल है। तो ये हो गया कॉलम वन, ब्रांच का नाम ले लिया। कॉलम टू मेन चेन तो ये है सर, ये साइक्लिक थोड़ी है, तो column two does not exist. Column three root word, root word क्या हो जाएगा, मेथ। कॉलम फोर एक कार्बन तो सैचुरेटेड ही होगा और वन पे आ जाएगा अमाइड। हेलो,
Yes sir.
लेकिन बेटा 2004 के कन्वेंशन के बाद ये नाम को आईयूपीएसी ने कहा ये गलत है। क्यों? क्योंकि आईयूपीएसी ने कहा देखो भाई ये नाम सुनने में अच्छा नहीं लग रहा हमको बहुत। एक्चुअली सुनने में जैसे आप खुद सोचो, ये नाम को, ये नाम अगर आपके सामने लिखा और आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना हो तो एक्चुअली आपको उतना मजा नहीं आएगा। क्यों? अभी मैं आगे बता रहा हूँ, जो दूसरा कन्वेंशन के बाद जो दूसरा नाम आया, आईयूपीएसी ने कहा कि भैया आज से जब भी साइक्लिक चेन हो और उससे डायरेक्टली अगर फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो तो तुम्हारे को हम एक और ऑप्शन दे रहे हैं। लोगों ने कहा क्या ऑप्शन? उसने कहा ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिसमें खुद में कार्बन मौजूद है, हम उसके आपको दूसरे सफिक्स के साथ नवाज रहे हैं, दूसरा सफिक्स आपको बाजार में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये जो अमाइड फंक्शनल ग्रुप का हम इस्तेमाल करते हैं, इसकी जगह दूसरा फंक्शनल ग्रुप बाजार में आया कार्बोक्सामाइड। क्या आया?
Carboxamide.
तो मान लो ये हो गई मेन चेन और C double O N H two में पूरे के पूरे सी डबल अमाइड तो केवल double O N H two के लिए सफिक्स था, तो C double O N H two के लिए क्या सफिक्स होगा बेटा? इसके लिए बाजार में सफिक्स आ गया कार्ब ऑक्सामाइड।
Carboxamide. Mide.
तो अब अगर पूरा का पूरा फंक्शनल ग्रुप है तो अब नियम का कोई रंग नहीं होगा। कैसे? नियम क्या है कि मेन चेन में वो कार्बन आना ही चाहिए जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो। फंक्शनल ग्रुप हम क्या मान रहे हैं? पूरा सी डबल ओ एच। तो सी डबल ओ एच किस कार्बन से जुड़ा है? सी डबल ओ एच इस कार्बन से जुड़ा है। इस कार्बन को मेन चेन में अगर आना है तो ये कार्बन मेन चेन में आ गया, तो पूरी साइक्लिक रिंग मेन चेन में आ गई और ये हो गया फर्स्ट कार्बन। हेलो सर, अगर ये फर्स्ट कार्बन हो गया तो नंबरिंग कैसे भी करनी है बाकी कर दो, तो ये पाँच कार्बन की मेन चेन हो गई। अब मेन चेन में कोई ब्रांच है? नहीं है। Column one absent, column two column two present, क्योंकि मेन चेन साइक्लिक है तो हम नाम आ जाएगा इसका साइक्लो कॉलम टू, ये साइक्लो कॉलम टू का है। फिर root word pent, main chain कैसी है? सैचुरेटेड, इसलिए एन, और वन पे यानी कि फर्स्ट कार्बन पे क्या फंक्शनल ग्रुप लगा है? कार्बोक्सामाइड।
Yes sir.
तो ये हमेशा दूसरा सफिक्स उन फंक्शनल ग्रुप्स के लिए दिया जाता है जो खुद में कार्बन कैरी करते हैं। बात समझ में आती है सबको? यहां तक बोलना पड़ेगा सबको,
Yes sir आ गई।
Yes sir.
ठीक है।
Yes.
चलो, सब नए बच्चों, कनिका के अलावा भी जो नए बच्चे हैं,
Yes sir.
ठीक है, चलो ठीक है।
Yes sir. Sir मुझे भी एक डाउट पूछना था।
हाँ बेटा, ये मैं खत्म कर दूं, ये पूरा हो नहीं हुआ बेटा, बस ये खत्म कर दूं मैं।
ओके। Yes sir.
इसके साथ एक बात आपने और देखी होगी, नोट टू में डली होगी, वो होगा प्रीफिक्स। आपको अमाइड के लिए प्रीफिक्स भी दिया है मैंने। अमाइड का फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? C double O N H two.
अब जब बेटा इसको एज अ प्रीफिक्स किसी का कब यूज करते हैं सर? सर प्रीफिक्स तो तब यूज करते हैं जब उसको क्या मानते हैं अपन, branch. Hello,
Yes sir.
Yes sir.
लेकिन सर ये तो फंक्शनल ग्रुप है, तो इसकी ब्रांच को ब्रांच क्यों मानेंगे? ये भी मैंने आपको बताया हुआ है क्या कि एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप अगर मौजूद है बेटा, तो जो सीनियर फंक्शनल ग्रुप है उसको आप फंक्शनल ग्रुप मानेंगे, उसके आगे समस्त जूनियर भले फंक्शनल ग्रुप हो पर उसके आगे वो ब्रांच की तरह ट्रीट किए जाएँगे। ये नेमिंग और का नियम है ऑफ पॉली फंक्शनल ग्रुप। पॉली मतलब एक से ज्यादा जब फंक्शनल ग्रुप मौजूद होते हैं। सर हमें कैसे पता चलेगा कौन सा फंक्शनल ग्रुप सीनियर है? बेटा मैंने फंक्शनल ग्रुप पढ़ाए ही सीनियरिटी के हिसाब से, मैंने आपको बोला भी है जो फंक्शनल ग्रुप आपने पहले नंबर पे याद किया है विच इज कार्बोक्सिलिक एसिड, आपको ये भी याद रहना चाहिए कि आपने वो पहले नंबर पे याद किया। हेलो हेलो, अच्छा तो सर इसका, इसको कैसे करेंगे, आइए दिखा दूं आपको।
Yes sir.
मान लो मेरे पास ये क्वेश्चन है, मान लो अब मेरे पास एक अभी भी साइक्लिक चेन ही बना रहा हूं मैं। साइक्लिक चेन में मेरे पास लगा है सी डबल ओ एच और साथ में लगा है C O N H two. इसको C double O N H two भी लिख सकता था, पर फिलहाल मैं अभी इकट्ठा लिख रहा हूं, ठीक है। अब बात आती है selection of main chain. Main chain में वो कार्बन आना ही चाहिए जिससे फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो, क्योंकि मेन चेन साइक्लिक है और उसके साथ डायरेक्टली ऐसा फंक्शनल ग्रुप जुड़ा है जिसमें कार्बन है, तो मेरे को दूसरे वाले फंक्शनल ग्रुप का सफिक्स यूज करना पड़ेगा। फिलहाल यहां फंक्शनल ग्रुप की तरह कौन ट्रीट होगा, सी डबल ओ एच। क्यों? क्योंकि एक सीनियर फंक्शनल ग्रुप है अमाइड से, देख लो आप।
Yes sir.
अच्छा, तो ये मान लिया गया फंक्शनल ग्रुप, और फंक्शनल ग्रुप किस कार्बन से जुड़ा है, इस कार्बन से जुड़ा है, तो पूरी की पूरी साइक्लिक चेन, अ, मेन चेन हो गई। नंबरिंग कर दो, मिनिमम नंबर फंक्शनल ग्रुप को देते हैं तो ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, ये हो गया सिक्स। अच्छा, तो ये क्या कहला गया सर अब? अब बेटा ये कहला गया ब्रांच। अच्छा, तो ब्रांच के लिए क्या होता है? ब्रांच के लिए तो प्रीफिक्स होता है। इसका प्रीफिक्स मैंने आपको इसलिए बताया। इसका प्रीफिक्स क्या होता है बच्चों? कार्ब अमोइल। क्या प्रीफिक्स होता है इसका?
Carbamoyl.
तो तीसरी पोजीशन पे लगा है कार्ब अमोइल। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
ये हो गया ब्रांच, इसलिए इसका प्रीफिक्स लगा है। कॉलम वन खत्म। Column two main chain cyclic है इसलिए साइक्लो। कॉलम थ्री छह कार्बन की मेन चेन है इसलिए हेक्स। कॉलम फोर सैचुरेटेड है इसलिए एन। और कॉलम फाइव वन पे कार्बन के साथ का डबल ओ एच के लिए सफिक्स क्या होता है? कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या सफिक्स होता है?
Carboxylic acid.
Carboxylic acid.
स्पेलिंग आपको आती है। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
खत्म होता है बेटो ये बेटा ये अमाइड वाला डाउट हटा दूं?
Yes sir.
चलो, अब कोई बच्चा और कुछ बोले?
Clear है।
सर गाड़ी चलाएँगे।
नहीं, बिल्कुल गाड़ी नहीं चलाएँगे। सिलेक्शन और मेन चेन का नियम क्या है, कौन बोलेगा?
सबसे पहले उस कार्बन को
Functional group.
Functional ग्रुप।
ढूंढेंगे जिसमें फंक्शनल
हाँ, मेन चेन का नियम यह है, सबसे पहले वो कार्बन ढूंढो जिसमें फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो। फंक्शनल ग्रुप नहीं जुड़ा है यहाँ पे सर, क्यों?
यस सर नहीं जुड़ा है इसलिए।
हाँ, नहीं नहीं, इसलिए तो बोलना ही नहीं ना बेटा, अपने को नियम शुरू से याद रखना है। क्यों? क्योंकि नहीं याद रखेंगे तो जिस सवाल में होगा उस सवाल में गलत करेंगे।
Yes sir.
अच्छा, तो सबसे पहला नियम क्या है? मेन चेन में वो कार्बन आना चाहिए जिसमें फंक्शनल ग्रुप जुड़ा, फंक्शनल ग्रुप नहीं है। उसके बाद
multiple bonds
Multiple bonds.
Multiple bond भी नहीं है।
Multiple bonds नहीं है sir.
उसके बाद
Maximum number of carbons.
maximum number of carbon atom.
उसके लिए गाड़ी चलाएँगे, गाड़ी एक छोर से चलाएँगे तो मान लो यहाँ से चलाएँगे तो नीचे जाने का कोई ऑप्शन ही नहीं, क्योंकि मेन गाड़ी हमको सड़क पर चलानी है, सड़क बनती है डामर की, डामर मतलब कार्बन, तो, अ, मेन चेन हमारा इस छो-, ये छोरी कार्बन यहाँ शुरू हुआ, ठीक है, गाड़ी आगे बढ़ी। कहाँ जाऊँ? सीधे जाओ सर, ब्रांच कार्बन में गाड़ी चलानी होती है, ऑप्शन ही नहीं है। कहाँ जाऊँ? सीधे जाओ सर, कहाँ जाऊँ? सीधे जाओ। अब यहाँ जाके रुक जाओ। अब बताओ सीधे जाऊँ कि नीचे जाऊँ? कहीं भी चले जाओ सर, बात एक ही है, क्योंकि सीधे भी एक कार्बन नीचे भी एक कार्बन। हेलो,
Yes sir.
तो सीधे ही चले जाते हैं एक छोर से दूसरे छोर के बाद। अब कुछ नहीं पंचायत करनी, रिट्रेस करना है। रिट्रेस करोगे तो एक डब्बा बन जाएगा और डब्बा मेन चेन कहलाएगा। हेलो,
Yes sir.
मेन चेन जैसे ही बन जाए ब्रांच को मार लो गोला, क्योंकि अलग से ब्रांच, ब्रांच जैसे दिखने लगती है। अब बात आती है नंबरिंग की। नंबरिंग क्या कहती है? मिनिमम नंबर उस कार्बन को दो जहाँ से, जिससे मिनिमम नंबर किसको मिले, फंक्शनल ग्रुप को। हेलो, है नहीं। फिर मिनिमम नंबर किसको देने की सोचो, मल्टीपल बॉन्ड को, है नहीं। फिर मिनिमम नंबर किसको देने की सोचो, lowest location rule, lowest locant rule. अब ये क्या है बेटा, नंबरिंग दो ही तरीके से हो सकती है, या तो लेफ्ट से राइट या तो राइट से लेफ्ट। अब कौन सी सही है उसको देखना है, तो मैं दोनों नंबरिंग लिख देता हूं। पहले मैं लेफ्ट से राइट लिख रहा हूं, एक दो तीन चार पाँच छः। अब मैं राइट से लेफ्ट लिख रहा हूं, एक दो तीन चार पाँच छः। अब रेड वाले पेन से लोकेशन कहां कहां आई बच्चों? रेड वाले पेन से सर पहली ब्रांच आई दो पे, नेक्स्ट आई तीन पे और नेक्स्ट आई पांच पे। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
ब्लू वाले पेन से लोकेशन लोकेंट कहां कहां आया सर? टू पे आया, फोर पे आया और फाइव पे आया।
Four पे।
हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
रामायण की तरह तीर चलाओ, इसका पहला तीर चला टू का, इसका पहला तीर चला टू का, दोनों के तीर बराबर थे। रामायण देखी है, एक पीछे बैकग्राउंड म्यूजिक आती है टोइंग, और वो तीर गायब हो जाता है, मतलब दोनों लड़ गए, कोई जीता कोई नहीं जीता।
Yes sir.
हेलो,
नहीं सर।
ऐड भैड नहीं करना होता है, मिनिमम से मिनिमम लड़ाते हैं, टाई हो गया। नेक्स्ट, इसका अगला तीर चला तीन का, इसका अगला तीर चला चार का, कौन मिनिमम नंबर है? तीन, लोएस्ट नंबर तीन है, इसलिए रेड वाली नंबरिंग जीत गई, ब्लू वाली पूरी नंबरिंग हार गई। हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
बोलना पड़ेगा,
Yes sir. Sir.
This is lowest location rule. Hello,
यस सर क्लियर है।
अब एक थोड़ा सा इसमें अल्फाबेटाइजेशन भी जोड़ दूं कि वो राइट, वो क्लियर है?
सर वो क्लियर है।
चलो ठीक है, खत्म होता है बेटा, फिर और पूछ। चलो सामने देखो बच्चों, जनरल नेमिंग होती है आईयूपीएसी में। भाई आईयूपीएसी तो होता है सिस्टमेटिक नाम, एक नाम होता है घर का नाम जिसे हम जनरल नेम कहते हैं। सर ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्या कर, अरे यार किसी इंडस्ट्री में यूज हो रहे होंगे तो कोई आदमी ने जनरल नाम रख दिया होगा और वो प्रचलित हो गया होगा, तो रोक लोगे उनको नाम बोलने से? नहीं रोक सकते भाई। मेरा नाम गौरव सिंह अरोरा है, प्रखर अग्रवाल का नाम प्रखर अग्रवाल है, प्रखर अग्रवाल कोई चुन्नू बोलने लगे तो कोई मना कर देगा प्रखर अग्रवाल? नहीं, चाह के नहीं कर सकता। अरे मना कर दे, लोग बोलते रहेंगे। अभी देखना कॉलेज वॉलेज में जाएगा तो लोग छेड़ते रहेंगे, तो क्या कर लोगे?
कर दूंगा।
तो जनरल नेम ऐसे ही होता है। हेलो, अच्छा, तो <laughs> जनरल नेम ही होता है अलाइलिक। अब कुछ ग्रुप्स के, ग्रुप मतलब कार्बन की कुछ फोटो के जनरल नाम है, जैसे शायद एक फोटो आइसो मैंने कल आपको बताई थी। हेलो,
Yes sir.
वैसे ही एक जनरल अल्काइल ग्रुप होता है बेटा, उस जनरल अल्काइल ग्रुप का नाम होता है अलाइलिक ग्रुप। क्या नाम होता है
Allylic group.
बेटा? अल्काइलिक नहीं, अलाइलिक ग्रुप। क्या नाम होता है फिर से बोलो?
Allylic group. Okay sir, वो एल की से समझ आ रहा था।
अलाइलिक। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अलाइलिक ग्रुप इतना राइट है। अब, अब सर अलाइलिक ग्रुप कैसे दिखता है बेटा? ये भी एक स्ट्रक्चरल फोटो है, जैसे आइसो की फोटो याद है ना, वो फोटो दिखनी चाहिए। अलाइलिक ग्रुप क्या है सर? अगर अलाइलिक ग्रुप आपको याद रखना हो तो मेरे पीछे पीछे गाना गाइए। बोलो, डबल बॉन्डेड कार्बन के
डबल बॉन्डेड कार्बन के
बाजू वाले कार्बन की
बाजू वाले कार्बन की
बाजू वाली कार्बन
फ्री वैलेंसी।
Free valency.
है free valence.
रुक जाओ, रुक जाओ, अब पहले मैं मेरे को गाना गा लेने दो। कभी भी ये फोटो दिखे, ये फोटो मतलब मैं गाना गा रहा हूं, सुन लो बेटा, पॉज कर, म्यूट कर लो बाकी लोगों अपना ऑडियो, वरना एको होता है। ये फोटो जहां भी दिखे, ये फोटो मतलब मैं गाना गा रहा हूं अब, डबल बॉन्डेड कार्बन के बाजू वाले कार्बन की फ्री वैलेंसी। जब जब ये फोटो आपको दिखे, ये फोटो जनरली कहलाती है अलाइलिक ग्रुप। क्या कहलाती है?
Allylic group.
क्या कहलाती है?
Allylic group.
Allylic group.
आओ कार्बन की टेट्रावैलेंसी पूरी कर दूं। ये जो पहला कार्बन है डबल बॉन्डेड का, इसकी फ्री वैलेंसी में कुछ भी लगा हो मुझे फर्क नहीं पड़ता, कोई अल्काइल ग्रुप हो, हाइड्रोजन हो, यहां भी कोई दूसरा अल्काइल ग्रुप हो, हाइड्रोजन हो, फर्क नहीं पड़ता। ऑब्वियसली ये जो बीच का कार्बन है, यहां पे हाइड्रोजन हो या कुछ अल्काइल ग्रुप भी हो, फर्क नहीं पड़ता, फिर भी रहे, रहेगा तो डबल बॉन्डेड कार्बन ही। हेलो,
Yes
Yes sir.
Double bonded carbon का जो बाजू वाला कार्बन है, वहाँ मैं बहुत ज्यादा आपसे ये बात कह रहा हूँ कि वहाँ पे दो हाइड्रोजन होने चाहिए। अगर दो हाइड्रोजन हैं तो ये कहलाएगा वन डिग्री अलाइलिक ग्रुप। क्या कहलाएगा?
One degree allylic group.
One degree क्यों? क्योंकि ये जो अलाइलिक कार्बन है वो कितने कार्बन से जुड़ा है? एक। वो कार्बन कैसा है उससे फर्क नहीं पड़ता। ये अपने एक तो फ्री वैलेंसी हो गई, अपनी तीन वैलेंसियों में से कितनी में से कार्बन से जुड़ा है? एक से। <coughs> हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
तो सर टू डिग्री अलाइलिक भी हो सकता है? हाँ हो सकता है। कैसा होगा सर टू डिग्री अलाइलिक? देखो मैं जनरल फोटो बना देता हूँ, शायद सोच ही पा रहे होगे आप लोग। सर अलाइलिक बोला मतलब डबल बॉन्डेड कार्बन के बाजू वाले कार्बन की फ्री वैलेंसी। इस फ्री वैलेंसी में एक और आर जोड़ दो, क्योंकि इधर तो डबल बॉन्डेड होना ही चाहिए, तो मतलब इसमें एक एच होगा केवल, तो ये टू डिग्री अलाइलिक हो गया। हेलो, यहाँ फ्री वैलेंसी में कुछ भी हो, यहाँ कुछ भी हो। हेलो,
Yes sir.
बाकी लोगों,
Yes sir.
अच्छा, तो अलाइलिक एक जनरल फोटो है। अब सर इससे क्या तीर मार लिया आपने? बेटा जैसे मैंने कल कुछ एग्जांपल्स कराए थे ना आपको कि जैसे मैंने आइसो ग्रुप बोल दिया था। अब जैसे मान लो कोई आपसे कह रहा है अलाइलिक क्लोराइड का रिएक्शन कराना है, तो आप इतना समझ जाओगे अलाइलिक क्लोराइड मतलब सर डबल बॉन्डेड कार्बन के बाजू वाले कार्बन पे सीएल लगा दो। हेलो, तो ये क्या फोटो हो गई?
Yes sir. Allylic chloride.
Allylic chloride.
मेरी बात समझ रहे हो? हेलो,
Yes sir, समझ रहा हूँ।
तो दिस इज द जनरल। अब जैसे यहाँ पे मान लो क्लोरीन की जगह मैं OH लगा देता तो इसको क्या बोलते? Allylic alcohol.
Yes sir.
यहाँ पे OH की जगह मैं, अ, NO2 लगा देता तो क्या बोलते? अलाइलिक, अ, नहीं चलो ये तो ब्रांच की तरह ट्रीट होता है, तो मान लो फ्लोरीन लगा देता तो क्या कहते हैं? Allylic fluoride. Hello,
Allylic chloride.
Hello,
Yes sir.
Yes sir.
यहाँ, यहाँ पे मैं फ्लोरीन की जगह एक ठो बॉल लगा देता तो इसको क्या बोलते जनरल नेम में? आज जो सीखा आपने, अलाइलिक बॉल।
Yes sir.
यहाँ मान लो मैं एक मास्टर खड़ा कर देता तो इसको क्या बोलते?
Allylic master.
Allylic master.
ये बात, बात समझ में आ गई। ये allylic group is the general photo, general naming for this photo, and this photo is known as allylic group, double bonded carbon के बाजू वाले कार्बन की फ्री वैलेंसी। हेलो,
Yes sir.
अब सुनो बेटा,
Yes sir.
अल्डिहाइड भी एक फंक्शनल ग्रुप होता है। कैसा दिखता है सर? बेटा कार्बन में डबल बॉन्ड ओ होता है, यहाँ मान लो मेन चेन कोई भी हो आर, फंक्शनल ग्रुप यहाँ से चालू हो रहा है। कहाँ से? मैं कलर बदल देता हूँ फंक्शनल ग्रुप का। फंक्शनल ग्रुप यहाँ से चालू हो रहा है। अल्डिहाइड के फंक्शनल ग्रुप में खुद में कार्बन होता है, डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन होता है, और इस तरफ कार्बोक्सिलिक एसिड में OH होता था, यहाँ पे कुछ नहीं होता, मतलब हाइड्रोजन होता है। ये photo C double bond O bond H की फोटो अल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप कहलाता है। लेकिन दोबारा ये फंक्शनल ग्रुप में खुद में कार्बन है, तो अगर सिलेक्शन ऑफ मेन चेन करोगे तो बेटा ये कार्बन भी मेन चेन में आ जाएगा, तो ये बन जाएगी मेन चेन, तो ये अल्क में आ जाएगा, इसका नाम सैचुरेटेड है इसलिए एन। अब रही बात डबल बॉन्डेड ओ और इस एच के लिए सफिक्स का इस्तेमाल होता है ए एल अल। फंक्शनल ग्रुप का कार्बन इसलिए पहला होगा तो ये वन अल। तो ये तो अल एक जनरल यूज होने वाला सफिक्स है जो कि हमेशा यूज होगा। तो अल्डिहाइड का सफिक्स क्या हो जाता है? ए एल अल। हेलो, दिक्कत?
Yes sir.
लेकिन फिर से ये एक ऐसा फंक्शनल ग्रुप है सर जो जिसमें खुद में कार्बन है। अगर ऐसा functional group directly cyclic chain से जुड़ा हो तो वही वाली पंचायत होगी सर। हाँ, तो 2004 के कन्वेंशन के बाद आईयूपीएसी ने सर आपने तो बताया था उसने एक दूसरा सफिक्स दे दिया, तो बेटा वही है कि साइक्लिक चेन में जब सीएचओ डायरेक्टली जुड़ा हो तो इस कार्बन को आप मेन चेन में नहीं ले पाओगे। किस कार्बन को? इस कार्बन को। क्यों? क्योंकि लोगे तो सिर्फ यही मेन चेन में आएगा। तो नाम सुंदर आईयूपीएसी को 2004 के बाद आईयूपीएसी ने कहा कि हमको स्ट्रक्चर साफ स्वच्छ तब सुंदर सुनने में लगता है जब तुम इसका दूसरा सफिक्स का इस्तेमाल कर लो। तो इसका दूसरा सफिक्स क्या हो गया? ये पूरे को फंक्शनल ग्रुप मानो तो अब कार्बन का भी सफिक्स में नाम लेना पड़ेगा। तो इसका सफिक्स होता है Carb aldehyde.
Yes sir.
क्या होता है?
Carb aldehyde.
तो भाई बाकी नाम से मैं मेन चेन ये हो गई तो हो गया साइक्लोपेंट। मान लो ये अनसैचुरेटेड भी है, अनसैचुरेशन थ्री फोर के बीच में है, तो थ्री इन और वन पे carb aldehyde. Hello,
Carbon. Yes sir. Carbaldehyde.
और वही वाली बात कि सर इस फंक्शनल ग्रुप से भी कोई सीनियर फंक्शनल ग्रुप अगर मौजूद हुआ तो इसका प्रीफिक्स की भी आवश्यकता पड़ेगी। वही मैंने नोट टू में बताया है कि सी एच ओ, अच्छा प्रीफिक्स में बेटा हमेशा उस कार्बन के साथ ही उसको ब्रांच मानना पड़ता है, तो इतना ध्यान रखना प्रीफिक्स में हमेशा जो प्रीफिक्स आएगा वो कार्बन के साथ ही होगा फंक्शनल ग्रुप का।
Yes sir. Prefix.
तो ये सी एच ओ का साथ फंक्शनल ग्रुप का प्रीफिक्स क्या यूज होता है? फॉर्माइल। क्या यूज होता है?
Formyl.
Formyl.
तो फॉर्माइल को भी ब्रांच मानते हुए एक से ज्यादा ब्रांच मौजूद है तो किस ब्रांच को पहले प्रेफरेंस दोगे? जो अल्फाबेटिकली पहले है, पहले आए। तो भले फंक्शनल ग्रुप था, अब इसका सीनियर फंक्शनल ग्रुप है तो इस ब्रांच को ब्रांच तो माना ही और बाकी ब्रांचों से भी हरा दे सकते हो, कब? अल्फाबेटिकली। तो देखो शायद हार भी रहा है, टू पे इथाइल है, फाइव पे फॉर्माइल है, हम इसको ई के बाद लिख रहे हैं क्योंकि अभी एफ है। भले फंक्शनल ग्रुप था पर अपने घर में अगर इससे ज़्यादा सीनियर फंक्शनल ग्रुप मौजूद है तो अब ये ब्रांच की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। इसका प्रीफिक्स पता होना चाहिए, जो हमें पता चल गया फॉर्माइल। दिक्कत बोलो। कार्बन्स में सबने नोट्स रिवाइज किए ही होंगे, अच्छी बात है, करने भी चाहिए। नहीं कर रहे हो तो और खतरे की बात है आपके लिए। जैसे जैसे नोट्स रीड करते जाओगे वैसे वैसे याद होते जाएँगे। नहीं रीड करोगे नहीं याद होंगे। बैठ के रटने की कोशिश करोगे, जितनी तेजी से रटोगे उतनी तेजी से भूल जाएगा। क्योंकि आगे कहीं भी कोई भी कंपटीशन का पेपर देते हो तो फ़ायदा यही करेगा, क्या चीज़ें रिकॉल करने की क्षमता। रिकॉल तभी कर पाओगे जब गाने की तरह वो याद हो। गाना एक दिन में नहीं रटता, गाना गुनगुनाया जाता है मज़े लेते हुए बिना एफर्ट्स के साथ। बस गाना जब भी गाते हैं, जैसे गाने के शब्दों को फील करते हुए गाते हो, वैसे यहाँ इंग्लिश को हिंदी में समझते हुए रीड करो। ठीक है, कर रहे हो तो अच्छा है, नहीं कर रहे हो तो बच्चों प्रयास करिए कि रीड करना चालू कर दो, सिर्फ रीड करो। चलो, अल्केन्स को हम प्रिपरे प्रिपरेशन के तरीके सीख रहे थे। अल्केन के प्रिपरेशन के अब तक हमने कितने तरीके सीख लिए हैं बच्चों? दो, जवाब नहीं आया।
Sir दो।
दो, जल्दी जवाब आना चाहिए था। अल्केन्स को बनाने के अब तक हमने दो तरीके सीखे। पहला तरीका क्या है?
From unsaturated hydrocarbons.
Unsaturated hydrocarbon से कैसे बनाते हैं? हाइड्रोजनेशन से। हेलो,
Yes sir.
ठीक है। दूसरा तरीका क्या है?
Alkyl alkyl halides.
Alkyl halide से। अल्काइल हैलाइड से बनाने के कितने तरीके फर्दर?
दो।
दो। पहला तरीका का नाम
Wurtz reaction.
Wurtz reaction में करते क्या थे? अल्काइल हैलाइड का रिएक्शन सोडियम के साथ करा देते थे। ड्राई ईथर में अल्काइल हैलाइड का जो आर एक्स होता था वो दुगना आर आर यानी कि हायर एल्केन बन जाता था। कोई दिक्कत?
No sir.
ठीक है। उसमें और भी कुछ डिटेलिंग थी, वो धीरे धीरे रीड करते रहना है। ब्रॉड इतना तो एकदम कंठस्थ रहना ही चाहिए। अल्काइल हैलाइड से अल्केन बनाने का दूसरा तरीका,
Reduction of alkyl
Reduction.
Reduction of alkyl halides.
halide.
ठीक है, रिडक्शन में आर एक्स का रिएक्शन करा देते हैं हाइड्रोजन गैस के साथ। ये रिएक्शन नॉर्मली नहीं होता तो जिंक और एसिड का कैटलिस्ट की तरह इस्तेमाल कर लेते हैं। होता ये है आर एक्स से एक्स हट जाता है और एच लग जाता है। हेलो,
Yes sir.
Yes, sir.
ठीक है। तो अल्केन्स को बनाने के हमने फिलहाल अभी सर तरीके तो एमएससी करेंगे तो दो करोड़ होंगे, पर हमको केवल वो जानकारी होनी चाहिए जितनी एनसीईआरटी में दी है। हाँ, उससे रिलेटेड वैसे ही हम एबीसीडी करके एक्स्ट्रा डिटेलिंग कर लेते हैं उसके बारे में। वो एक्स्ट्रा डिटेलिंग ही अच्छी होती है, वही जेई की बात होती है। बाकी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है तो केवल कम से कम ये बेसिक तो याद ही रहना चाहिए। ठीक है। और शायद हमने तीसरा डाल दिया था अल्काइलाइड को, अल्केन्स को बनाने का तीसरा तरीके की हेडिंग डाल दी थी क्या हमने? बोलो।
अरे बोल भी तो भाई,
Yes sir.
ठीक है। तो तीसरा तरीका अल्केन्स बनाने का था फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड, बड़ा तीन। और कार्बोक्सिलिक एसिड से अल्केन बनाने के भी कई तरीके होंगे। उसका पहला तरीका है रोमन नंबर वन, इंग्लिश है सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन। इतना लिख चुके हो बच्चों कि लिखना है?
Sir लिख।
ठीक है। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन को समझने के लिए सबसे पहले लिखेंगे पॉइंट क्रमांक स्मॉल ए। और पॉइंट क्रमांक स्मॉल ए लिखने के भी पहले बच्चों मेरी बात सुन लो, पहले सुन लो बेटा। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन में एक्चुअली हम रिएक्शन कराते हैं sodium salt of carboxylic acid का। किसका? Sodium salt of carboxylic acid का। अगर आप देखो तो ये आर सी डबल, ये double bond O bond O H होता तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड था। आप गौर करो उसका एच हटा के मैंने एन ए लगाया है। तो सर एसिड का एच हटा के अगर एन ए बनाए हो मतलब एसिड ने सॉल्ट बना लिया है। देखो नाम भी लिखा हुआ है, ये क्या कहला रहा है? ये कहला रहा है sodium salt of carboxylic acid. ये sodium salt of carboxylic acid का मैं रिएक्शन करा रहा हूँ, प्लस करके दिखा रहा हूँ मैं NaOH। NaOH बच्चों हमें सबको पता है सोडियम हाइड्रोक्साइड कहलाता है, लेकिन इसको जनरली कई बार हम सोडा भी कहते हैं। तो सोडा ये है, ये रिएक्शन होती क्या बेटा?
Caustic soda sir.
कॉस्टिक सोडा, हाँ ठीक है, कोई कॉस्टिक सोडा बिल्कुल सही, जनरल नाम, एग्जैक्ट जनरल नाम कॉस्टिक सोडा है, पर क्योंकि ऑर्गेनिक में actually NCERT soda lime decarboxylation कह के ही लिखती है तो मैंने इसलिए सिर्फ सोडा लिख दिया, ठीक है।
Caustic soda.
तो ये हो गया NaOH soda. ये रिएक्शन बेटा लाइम की मौजूदगी में होता है, लाइम से रिएक्शन नहीं होता, लाइम एक कैटलिस्ट की तरह बिहेव करता है। क्या करता है लिखेंगे आगे, फिलहाल आप यही मानो लाइम की एज अ कैटलिस्ट कोई मदद करता है रिएक्शन के होने में, एक्चुअली रिएक्ट नहीं कर रहा, सिर्फ मदद कर रहा है। अच्छा, what is this lime, C A O, और हीट कर देते हैं। जब ये करते हैं तो होता क्या है, ये या, समझना और याद करने के लिए हम एक देसी ज-, डब्बा मेथड सोचते हैं। What is डब्बा मेथड मास्टर? सामने देखो बेटा, लाइम की मौजूदगी में होता यह है कि कार्ब, जो कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट है ये CO2 release करता है। CO2 कैसे रिलीज करता है? In form of salt. कौन सा सॉल्ट सर? वही दिखाने के लिए मैंने डब्बा बनाया है। मैंने ये Na और O को C double O N A के साथ डब्बे में बंद कर दिया। खुद कंबाइन करके बताओ क्या बनेगा बेटा, Na2CO3। दिख रहा है? दिख रहा है?
Yes sir.
हेलो बाकी लोगों,
Yes sir.
तो ये CO2 इस कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट से निकला, लेकिन किस रूप में निकला? गैस के रूप में नहीं, Na2CO3 यानी कि नाम भी लिखा है सोडियम कार्बोनेट के सॉल्ट के रूप में। बचा क्या सर? बचा बेटा ये आर और ये एच, ये जुड़ गया, क्या बन गया? अल्केन। हम किस में इंटरेस्टेड हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड में। क्या हमने अल्केन बना लिया? हाँ सर हमने बना लिया। बात समझ में आती है सबको? बोलना पड़ेगा।
Yes sir.
बोलना पड़ेगा।
Yes sir.
चलो
Yes sir.
Sir एक बार और समझा देंगे?
सबसे पहले ब... हाँ बेटा, पहले सबसे पहले बच्चों रिएक्शन लिखना सब लोग चालू कर दीजिए। मैं एक बार फिर से गाना गा देता हूं। सोडे, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन में sodium salt of carboxylic acid का रिएक्शन होता है सोडा यानी कि एन सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। ये रिएक्शन लाइम की मौजूदगी में होता है which is CaO, heat कर देते हैं। ये करने से कार्बोक्सिलिक एसिड का जो सॉल्ट है यानी कि रिएक्टेंट हमारा, ये CO2 gas release करता है, लेकिन कैसे? इन फॉर्म ऑफ सॉल्ट। वो सॉल्ट को बनाने का, सोचने के लिए डब, ये मैकेनिज्म नहीं है, ये एक याद करने का तरीका है। डब्बा बना देता हूं मैं, और डब्बा कैसे बना रहा हूं, ये ऐसे। तो यहां पे C double O N A और यहां पे एन ए ओ मिलके क्या बना दिए, N A two C O three. इसका आर और इसका एच जुड़ गया तो क्या बन गया, अल्केन। तो ये तरीका हो गया अल्केन बनाने का। आप गौर भी कर सकते हो यहाँ पे जो अल्केन बन रहा है, जो कार्बोक्सिलिक एसिड में कार्बन की चेन थी ना बेटा, जितने भी कार्बन की, उससे एक कार्बन कम होगा इस अल्केन में। ये बात गौर कर पा रहे हो? क्योंकि इसका एक कार्बन का, कार्बन डाइऑक्साइड बना के N A two C O three के फॉर्म में रिलीज हो गया।
Yes sir.
एक्चुअली बेटा कन्वर्जन्स में आपको कई बार इस प्रक्रिया का इस्तेमाल करना पड़ता है। और क्यों? क्योंकि आपको कार्बन की चेन अगर एक से घटानी है तो एक अच्छा तरीका है। कैसे यूज होगा? बारहवीं तक बेटा ये कन्वर्जन्स में आप कंफर्टेबल होगे। एक्चुअली पूछा भी बारहवीं में जाता है, लेकिन सर बोर्ड में भी आता है। हो सकता है आपके ग्यारहवीं के बोर्ड में, स्कूलों में ना पूछा जाए, बोर्ड तो नहीं होता खैर, लेकिन फिर भी बारहवीं तक के लिए काम समझदारी से करने के लिए आज से शुरुआत जरूर कर दें। तो ये हो गया हमारा पॉइंट क्रमांक स्मॉल ए, जिसमें हमने सिर्फ रिएक्शन लिखा है। ठीक है, कभी भी आपको स्कूलों में सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन एक्सप्लेन करने को आएगी, एक नंबर की, आप सिर्फ रिएक्शन लिख दोगे ना बच्चों,
No sir.
क्या करोगे? इंग्लिश लिखोगे। क्या इंग्लिश लिखोगे सर? नाम तो लिख ही देते हो आप, sodium salt of carboxylic acid plus की जगह लिख दोगे reacts with soda in presence of lime gives alkane, full stop. Hello, इतनी इंग्लिश आती है?
यस Sir आती है।
Yes sir.
रिएक्टेंट्स के नीचे तो मैं नाम लिख ही देता हूं, प्रोडक्ट के नीचे भी, बस प्लस की जगह आपको रिएक्ट्स विद बोलना है और एरो की जगह टू प्रोड्यूस बोलना है, और एरो के ऊपर जो कहानियां लिखी हैं इन प्रेजेंस ऑफ इंग्लिश जोड़ देनी है। बाकी इंग्लिश I hope आप लोग लिख लेंगे, हालांकि अभी लिखने की जरूरत नहीं है, मैं समझाता हमेशा बार बार चलता ही हूं। ठीक है, इतना लिखो, लिखो तो हाँ बोलो। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन बच्चों पॉइंट क्रमांक स्मॉल बी में लिखेंगे, लिखेंगे the function of lime is to keep the reaction mixture dry as even moisture can react with NaOH। पहले इतनी इंग्लिश लिखो, लिखो तो हाँ बोलो, फिर मैं गाना गाऊंगा इसके पीछे की हिंदी का।
और एक काम करो, आ, उसी पॉइंट पे पैराग्राफ चेंज करके लिख दो, क्या? Soda is soda, soda is to lime ratio is taken as, is taken as three is to one. ये पैराग्राफ चेंज करके उसी में लिख देना, पॉइंट क्रमांक स्मॉल बी में ही। पहले इतना लिखो, लिखो तो हाँ बोलो। शायद हमको ये तो, अ, एस ब्लॉक से पता होगा, इनऑर्गेनिक से हमको जानकारी होगी, टर्म वन में हमने पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो मैं बता देता हूँ बेटा। शायद आप इतनी बात जानते हो कि जो NaOH होता है ना, अल्कली मेटल का हाइड्रोक्साइड, ये बहुत हा-, वैसे तो सारे के सारे अल्कली मेटल्स ही काफ़ी रिएक्टिव होते हैं, लेकिन अल्कली मेटल के हाइड्रोक्साइड का एक रिएक्टिव नेचर ये है बेटा कि they are highly deliquescent. What does deliquescence mean sir? बेटा ऐसी चीज, हाँ बिल्कुल, अरे बिस्कुट पार्ले जी, पार्ले जी मास्टर देखो अपना निकाल लो ब-, पैकेट खोल के, तो पहले दिन तो बढ़िया कुर्रुम कुर्रुम लगता है सर, एक दो दिन अगर बरसात का सीजन हो तो एकदम ही, और एक दिन ही सिल जाते हैं, हम लोग देसी भाषा में बोलते हैं।
Sir, they absorb the moisture from nature.
हेलो,
Yes, sir.
Yes, sir.
तो वो क्रंचीनेस क्यों चली जाती है? क्रंचीनेस इसलिए चली जाती है कि जो हवा में मॉइस्चर, नमी होती है, वो उसमें एब्जॉर्ब हो जाती है। अब बेटा वो एब्जॉर्ब होना कई बार केवल फिजिकल एब्जॉर्प्शन होता है, कई बार वो केमिकली रिएक्ट कर जाती है। अच्छा, तो NaOH भी एक ऐसा सब्सटेंस है which is highly deliquescent. Hello,
Yes, sir.
Yes, sir.
अच्छा, तो कायदे से हमने NaOH बाजार से खरीद के क्यों लाया है? क्योंकि हम इसका reaction sodium salt of carboxylic acid से होने देना चाहते हैं। हेलो,
Yes, sir.
अगर हल्का सा इसको मॉइस्चर मिल गया ना तो ये निकल लेगा बेटा पानी के साथ, और NaOH will not be available to react further with organic compound. Hello,
Yes, sir.
Hello,
Yes, sir.
तो लाइम का काम होता है बेटा, कैल्शियम ऑक्साइड का काम होता है इस पानी को खुद में एब्जॉर्ब कराए रहना। क्यों सर? बे-, क्योंकि बेटा क्विक लाइम कैल्शियम ऑक्साइड की एक प्रॉपर्टी होती है कि इसकी पानी को एब्जॉर्ब करने की, मॉइस्चर तक से पानी को खींच लेने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। किससे? NaOH से। तो NaOH रहा आएगा और, अ, ऑर्गेनिक एसिड से रिएक्ट कर लेगा, वेयर एज अगर हवा में नमी होती भी है तो उसको कॉम्पनसेट कौन कर देगा? लाइम। हेलो,
Yes, sir.
तो एक्चुअली यहाँ पे CaO रिएक्शन में कोई मदद नहीं कर रहा।
Yes sir.
हाँ, रिएक्शन में कोई और पंचायत ना करे पानी, वो कर रहा है। तो कायदे से इन द प्रेजेंस ऑफ तो बोलना ही पड़ेगा, भले वो कैटलिस्ट की तरह बिहेव नहीं कर रहा, क्योंकि कैटलिस्ट तो दो लोगों के रिएक्शन को होने में स्पीड बढ़ाता है। हेलो, ये स्पीड बढ़ा जरूर रहा है पर स्पीड उनके साथ दखल देके नहीं कर रहा, किसी और कोई और दखल ना दे उसके लिए खड़ा है। हेलो,
Yes sir.
Yes, sir.
तो ये आपको एडिशनल जानकारी मिल गई स्मॉल ए में। और एक और इंडस्ट्रियल जानकारी है कि जब भी आपको एक काम कराना है तो सोडा यानी कि NaOH और लाइम यानी कि CO, इसका रेशियो आप क्या लोगे, थ्री इज टू वन। मतलब अगर 100 ग्राम आप क्विक सोडा लाइम ला रहे हो तो 100 ग्राम में 75 ग्राम क्या होगा सोडा और 25 ग्राम क्या होगा लाइम। नहीं समझ में आता है,
Sir, sir.
नहीं समझ में आता ना,
Yes, sir.
आ गया सर।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट तो बढ़िया है, कुछ सवाल कर लो बेटा, समझ में आ गया हो तो ये, ये आ, लेकिन बेमानी करोगे, मैं नहीं चाहता आप बेमानी करो, पर करोगे तो मैं क्या कर सकता हूँ, हालाँकि मैं थोड़ा सा तो छुपा ही सकता हूँ। हाँ बेटा ये एग्जाम्पल्स अपनी कॉपी में लिखिए। एग्जाम्पल रोमन नंबर वन मत डालना क्योंकि आपने वहाँ डाला हुआ है, सिर्फ एग्जाम्पल करना, ऐसे लिखना एग्जाम्पल। सवाल लिखो, C H three C H two C double O N A, इसका नाम क्या होगा सर? सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड का नाम बता दो, तो C H three C H two C double O H, तीन कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड क्या कहलाता है? Propanoic acid. हेलो,
Propanoic.
तो उसमें एच हटा के एन ए लगा दिया तो इसका नाम क्या होगा?
Yes.
Sodium salt of propanoic acid. क्या नाम होगा?
Sodium salt of propanoic acid.
या और करके मैंने उसका एक और नाम लिखा हुआ है, शायद आपको यह भी पता है कि इसको ये अब सर एच अगर दे दिया है तो एक जनरल नाम का ट्रेंड है बच्चों, इसको कहते हैं सोडियम प्रोपेनोएट। क्या कहते हैं?
Sodium propanoate.
क्यों? क्योंकि तीन कार्बन का ये हो गया और सी डबल ओ और ओ, ये तो सर एस्टर वाली बात हो गई, लेकिन सर वहाँ पे तो आर डैश होना चाहिए। अरे तो आर डैश के लिए तुम लिखते थे ना अल्काइल अल्केनोएट, एस्टर का नामकरण सीखा है आपने? हेलो,
Yes, sir.
Yes sir.
एस्टर का नामकरण क्या होता था? अल्काइल अल्केनोएट। अल्काइल किसकी जगह होता था? एनए की जगह, तो आर डैश की जगह अल्काइल लिख देते थे और ये पूरा नाम हो जाता था अल्केनोएट। बस वहाँ आर डैश की जगह सोडियम है तो नाम उसका सिस्टमेटिक नेम क्या हो जाएगा? सोडियम प्रोपेनोएट। तो ये सॉल्ट का आईयूपीएसी नाम भी आपको पता चल गया, ये जनरल नेम है ऊपर और नीचे वाला आईयूपीएसी नेम। हेलो, बोलना पड़ेगा पहले इतनी चीज में। हाँ अच्छा, तो सोडियम प्रोपेनोएट का रिएक्शन मैं करा रहा हूँ NaOH के साथ इन प्रेजेंस ऑफ लाइम।
Yes sir.
मैंने हालाँकि लिख एरो में दिया है पर इतनी जानकारी आपको दे चुका हूँ। रिएक्टेंट यहाँ पे NaOH है in the presence of CO है और हीट है, लेकिन आपको एक्चुअली BOARDS में भी, स्कूलों में भी ऐसे सवाल लिख के आ सकता है, तो इतना ये नहीं लड़ने मत लगना कि अरे सर प्लस NaOH लिखो तब है प्रोडक्ट बनाएँगे ना आंसर ना देंगे, आपने गलत सवाल लिखा है तो जीरो पा जाओगे। इतना थोड़ा कॉमन सेंस केमिस्ट्री में चलता है। हेलो हेलो,
Yes sir.
ठीक है, क्या प्रोडक्ट बनेगा? हालाँकि लिखा हुआ है पर बेईमान नहीं हो तो खुद बताने की कोशिश करो। मुझे IUPAC से चाहिए प्रोडक्ट का सवाल लिख लो पहले तसल्ली से, जानकारियाँ लिख लो, नाम वाम लिख लो जो लिखे हैं मैंने रिएक्टेंट के, और फिर प्रोडक्ट बनाने की सोचो, सोचो तो बताओ, बताओ तो बनाना सीखते हैं, पर फिर भी आप कोशिश कर सकते थे। चलो सामने देखो बेटा, सर प्रोपेनोइक एसिड मतलब पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, दूसरे कार्बन में C double bond O bond O N A, ये हो गया sodium salt of propanoate. Sir हमको पता है सोडा के साथ रिएक्शन होता है लाइम की मौजूदगी में, हमने डब्बा मेथड भी सीखा है सर ताकि हम प्रोडक्ट प्रिडिक्ट आसानी से कर पाएँ। सर सी ये यहाँ से टूटेगा, ये यहाँ से टूटेगा, यहाँ से सी ओ टू निकल जाएगा, किस फॉर्म में निकलेगा? In form of N A two C O three. मैं माइनस इसलिए कर दे रहा हूँ क्योंकि आगे बनेगा जरूर, पर हो गया, मुझे ऑर्गेनिक कंपाउंड में इंटरेस्ट है तो शायद ऑर्गेनिक कंपाउंड दिख रहा है यार सबको। ये आर हो गया, इसको इस एच से जोड़ दो तो सी एच थ्री, ये सी एच, हालाँकि ये टू होना चाहिए बच्चों, मैंने तीन लिख दिया धोखे से, टू होना चाहिए, तो सी एच टू यहाँ का आ गया और एक एच आ गया, कौन सा? ये वाला, तो एच, तो बेटा का क्या बन गया, ये ईथेन बन गया। हेलो, मैंने आपको बोला ही था ना, जितने कार्बन कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट में होंगे उससे एक कम का अल्केन बन जाएगा। हेलो,
Yes sir.
बाकी लोगों समझ में आता है? तो एक्चुअली यहाँ पे मैकेनिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से ये हो रहा है बेटा कि जैसे मेरे पास C H three, C H two, C double O और ओ एन ए था, मैंने रिएक्शन कराया एन ए ओ एच से। अब बेटा हम किस केमिस्ट्री में इंटरेस्टेड हैं? कार्बन की केमिस्ट्री में। कार्बन में जो अल्केन्स होते हैं वो तो मैंने आपको बोल ही दिया है रिएक्टिव नहीं होते। सर यहाँ पे रिएक्टिव कौन होगा बेटा? फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप कौन है सर? फंक्शनल ग्रुप बेटा जो कार्बन है ना वो है, कौन सा? ये वाला। कैसे पता सर आपको ये रिएक्टिव है? क्योंकि ये बेटा अपने से बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन से जुड़ा है, वो भी एक नहीं, एक नहीं दो दो। उससे क्या होगा सर बेटा वो माइनस होंगे, वो इस पे बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी क्रिएट करेंगे। ये बात समझ में आती है कॉमन सेंस से? हेलो,
Yes sir.
अच्छा बेटा इस प्लस को देख के ललचाएगा कौन? इस रिएजेंट का कौन ललचाएगा?
O H minus.
Minus बेटा, माइनस मतलब ऑक्सीजन पे जो लोन पेयर है, हेलो,
Yes sir.
ये लोन पेयर मतलब है तो सर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ना, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एक्चुअली यहाँ से यहाँ मूव करेगी। अच्छा मूव करेगी तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन दे देगा इस कार्बन को, हेलो,
Yes sir.
और यहाँ से बेटा फर्दर ये बॉन्ड टूटना शुरू होगा। कैसे, इस कार्बन को इलेक्ट्रॉन मिले तो ये कार्बन अपना इलेक्ट्रॉन लेके अलग हो जाएगा, हेलो, और ये चीज टूट गई।
Yes.
लेकिन ये मैकेनिज्म भी जो मैं अभी शुरू करूँगा ना बेटा, ये थोड़ा सा आगे धीरे धीरे करके, और वो, वो मैकेनिज्म जो एक्चुअली जेई NEET के हिसाब से जरूरी होते हैं, जैसे शायद मैंने वुड्स के केस में आपको बताया, हेलो
Yes.
हेलो, हाँ, लेकिन कई जगह में जहाँ, क्योंकि एक्चुअली कभी मैक्सिमम पेपर्स में प्रोडक्ट बनाने पे ज्यादा फोकस किया जाता है, वहाँ मैकेनिज्म, तो वैसी वैसी चीजों पे मैका-, मैं मैकेनिज्म की चर्चा मैं नहीं कर रहा, हेलो, इसलिए वहाँ पे मैंने आपको product for the ease of prediction of the product, वहाँ पे मैंने देसी जनरल डब्बा मेथड सिखा दिया जिससे आप प्रोडक्ट प्रिडिक्ट कर पाओ, हेलो,
Yes sir.
चलो हटा दो इसको बच्चों।
Yes sir.
Yes sir.
चलो एक एग्जाम्पल और लिखो बेटा, एक एग्जाम्पल और लिखो। अब मैं आपको नाम दे रहा हूँ, है ना बेटा, आपको रिएक्शन कराना है सोडियम एसीटेट का, किसका, किसका
Sodium acetate का।
रिएक्शन कराना है सोडा के साथ लाइम की मौजूदगी में, और हीट कर देना है। मुझे प्रोडक्ट बताओ। और मैं अब आपसे पूछ रहा हूँ, यहाँ बन रहा है ए और बी, मुझे ए और बी दोनों बताओ क्या है। मतलब यहाँ पे मैं आपसे बाय प्रोडक्ट भी पूछ रहा हूँ, शायद आपका कॉमन सेंस आपको ये बता रहा होगा। ठीक है, बी तो मैं ही बता देता हूँ, रुक जाओ, बी तो मैं ही बता देता हूँ।
Sir A ethane है।
हाँ प्रखर कुछ बोल रहा,
Sir N2 CO3.
हाँ <laughs> ए इथेन है, ठीक है, सबका आ गया,
सर ए ईथेन है।
ईथेन है ना?
सबका आ गया।
सिर्फ एक नहीं बोला भैया, बाकी लोगों। अच्छा जवाब कौन दिया अभी? केवल प्रखर ना। प्रखर क्या आया आंसर?
इथेन।
ठीक है, बाकी लोगों हो गया? किसी का नहीं हुआ? अरे बाप रे। चलो तो
Sir methane.
अच्छा आयुष का मीथेन है, तो या तो मीथेन होगा या तो ईथेन होगा, दो ऑप्शन आ गए। किसी और का कोई तीसरा ऑप्शन है? चलो सबने अटेम्प्ट कर लिया, मैं फिर से बना रहा हूं। सबने सवाल लिख लिया है, मैं आगे बढ़ जाऊं?
Yes sir.
चलो तो बेटा सबसे पहली चीज तो एसीटेट कहां से आ गया सर? अरे बेटा दसवीं पढ़े हो, पास हो। अच्छा हाँ यार, आप लोग के केस में तो ये भी डाउट है, वरना हर बार मैं ग्यारहवीं में पूछता हूँ, बोलता हूँ कि अगर दसवीं पा, पा, पै, पैसे दे के पास हुए इसलिए आपको नहीं पता है, पर आप कहोगे हाँ सर सच्चाई पैसे दे के पास हुए हैं, स्कूल में फीस दिए हैं पास हो गए हैं, तो ये तो सच्चाई है। तो आप लोग बेईमान बच्चे हो, मतलब खैर बाय चॉइस नहीं बाय चांस पर हो तो। तो एसिटिक एसिड शायद दसवीं में सुना होगा आपने। एसिटिक एसिड क्या होता है बच्चों?
C H three C double
H three O C double O H.
अगर एच हटा के Na लगा दूं तो इतना कॉमन सेंस आ गया है, ये सोडियम एसीटेट कहलाएगा। हेलो,
Yes sir.
इसका रिएक्शन अगर NaOH से कराओगे तो यार कितनी बार एक चीज जानना चाहोगे, नालायक प्रखर और समझदार आयुष, बाकी लोगों मौन व्रतधारियों, बात समझ में आई? प्रोडक्ट क्या बना?
Yes sir.
ये यस नहीं है, ये मीथेन है। आयुष गुड, प्रखर हड़बड़ा जाते हो, थोड़ा सा सब्र के साथ काम करो तो शायद चीजें ठीक हो जाएं। हो गया सबसे, आगे बढ़ूं? अरे बोलते नहीं यार तुम लोग यार।
Yes sir.
चलो आगे बढ़ जाऊं,
Yes sir.
ठीक है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं बेटा, मुझे थोड़ा सा भरोसा आ जाए आप पे भी, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। आ, लेकिन बेटा ये भी सवाल मैं थोड़ा सा अलग फ्लो चार्ट बना रहा हूं। कोई रिएक्टेंट ए है, कोई रिएक्टेंट ए है, उसका मैं सोडियम मेटल के साथ रिएक्शन करा रहा हूं, सोडियम सॉलिड के साथ, इससे बना बी। बी का रिएक्शन कराया मैंने NaOH के साथ और ये रिएक्शन कराया मैंने इन प्रेजेंस ऑफ लाइम और मैंने हीट कर दिया।
इससे जो प्रोडक्ट बना उसकी फोटो मैं आपको बता रहा हूं, या मैं उसकी फोटो भी ना बता के, हाँ चलो मैं उसकी फोटो बता रहा हूं। वो प्रोडक्ट मेरा बना, वो बना मेरा ये, ये। क्या आप मुझे ए और बी का आईयूपीएसी बता सकते हो बच्चों?
सर ए का होगा पेंटेन वन ओइक एसिड
हम्म,
और बी का होगा sodium salt of pentanoic acid.
बिल्कुल सही बात है, वेरी गुड, अच्छी बात है। चलो मतलब सीख गए हो। बाकी लोगों पहले सवाल लिख लो, हालांकि हो गया है, ठीक है भैया, एक और हो गया, आ गया।
Yes sir हो गया।
चलो सवाल सबने लिख लिया, मैं थोड़ा सा समझाऊं अब।
यस सर हो गया।
चलो तीन ने कह दिया हो गया, बाकी लोगों सवाल लिख लिया है, हाँ तो बोल दो बाकी हो,
Yes sir.
ठीक है। अब यहां पे सर एक जानकारी ना बेटा फिर से मैं एक्स्ट्रा आपके कॉमन सेंस को टटोल के पूछ रहा हूं, और वो पता है जानकारी क्या है, ए से बी पहुंचने वाली। अच्छा पहले मैं आपको बी प्रिडिक्ट करवा दूं, कैसे सर? यार इतना तो मैंने अभी सिखाया ही है क्या कि अगर चार कार्बन का आपको अल्केन बनाना है, मतलब जरूर सर कार्बोक्सिलिक एसिड में एक कार्बन एक्स्ट्रा होगा और वो कार्बन ही C double O N A होगा, क्योंकि वही तो निकलेगा सर। हेलो,
Yes sir.
यही वाली चीज निकल गई तो ये बच जाएगा और ये सो एन ए ओ एच का एच आ जाएगा तो ये ब्यूटेन बन जाएगा। तो मुझे ये पता चल गया पांच कार्बन के एसिड का सॉल्ट है, पांच कार्बन के एसिड का सॉल्ट का आईयूपीएसी क्या होगा बच्चों? Sodium pentanoate.
Sodium sodium salt of pentanoic acid.
Sodium salt of pentanoic acid, ये जनरल नाम हो गया, या सोडियम पेंटेनोएट। हेलो
Yes sir.
बाकी लोगों,
Yes sir.
तो बी की तो जानकारी मिल गई सर, अब ये ए से बी की क्या पंचायत बता दी है सर? बेटा शायद आपको ये टेंथ से पता होगा कि acid plus metal forms salt plus hydrogen gas. ऐसी तैसी करा है हाइड्रोजन गैस, हम तो कार्बन कंपाउंड में इंटरेस्टेड है। हेलो
Yes sir.
तो ये जो है ये मैं आपके उस दसवीं के कॉमन सेंस का इस्तेमाल कर रहा हूं कि क्या आप ये जानते हो कि मेटल के साथ अगर कोई एसिड रिएक्शन करता है, अगर तो सॉल्ट बनता है। सॉल्ट अगर है sodium salt of pentanoic acid, तो इसका करस्पॉन्डिंग एसिड तो नहीं बता पाओगे ना। अरे सर Na की जगह H लगा दो। हेलो
Yes sir.
हेलो बाकी लोगों,
Yes sir.
छाप लो भैया, आगे बढ़ जाऊं।
Yes sir.
चलो बेटा नेक्स्ट। आ, बस बच्चों सिर्फ ये लिखने का काम अभी कर लें, इस पे चर्चा हम कल कर लेंगे, पर लिख लें। कोल्बेज इलेक्ट्रोलिटिक मेथड, ये, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड से अल्केन बनाने का दूसरा तरीका, इसको लिख लें। सबसे पहले स्मॉल ए में हम रिएक्शन लिखेंगे, हम वही यूज कर रहे हैं, क्या, सोडियम या पोटेशियम, यहाँ पे दोनों में से कोई सॉल्ट का इस्तेमाल कर सकते हो, तो लिखा भी है sodium slash potassium salt of carboxylic acid. साथ में पानी डाल रहे हैं और यहाँ पे लिख रहे हैं electrolysis. What does electrolysis mean? बिजली पास करना। मैं चर्चा करूंगा डिटेल में, बस फिलहाल एरो में केवल इलेक्ट्रोलिसिस लिख दीजिएगा। इससे आप बनाओगे आर बॉन्ड आर, जिसमें हम लिख रहे हैं higher alkane plus two C O two gas plus एक H two gas plus twice of N A O H aqueous. Hello बच्चों, ये रिएक्शन समझ में आता है सबको? बोलना पड़ेगा।
Yes sir.
और क्योंकि नेमिंग रिएक्शन है, इसके, इसके, इसके लिए इसके नीचे इंग्लिश भी लिखेंगे, लिखेंगे व्हेन सोडियम और potassium salt of carboxylic acid undergo electrolysis to produce alkane containing even number of carbon atoms, full stop, this process is called Kolbe's electrolytic process या कोल्बेज इलेक्ट्रोलिटिक मेथड। इसका स्क्रीनशॉट मैं ले ले रहा हूं और मैं ग्रुप में डाल दूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है क्लास अगर खत्म हो गई और आप न लिख पाए तो आपको ये मैं ग्रुप में मिल जाएगी ये फोटो। अ, खैर इतना सब लोग लिखना।